Hello friends, GD education teach में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं लेकर आई हूँ books और उनके ऑथर से संबंधित क्वेश्चन आंसर। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, हम कम समय में अधिक प्रश्न करने की कोशिश करेंगे। आपके लिए यह वीडियो बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है, तो वीडियो को पूरा देखिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हितोपदेश नामक पुस्तक के लेखक कौन है? करेक्ट आंसर होगा इसका नारायण पंडित। नेक्स्ट क्वेश्चन, शाहनामा का लेखक कौन है? करेक्ट आंसर है फिरदौसी। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी रचना कालिदास की नहीं है? तो मुद्रा राक्षस यह नहीं है। रघुवंशम, अभिज्ञान शाकुंतलम और कुमार संभवम यह तीनों रचनाएं कालिदास जी की हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाट्यशास्त्र के रचयिता कौन है? करेक्ट आंसर है भरत मुनि। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजतरंगिणी नामक पुस्तक से भारत के किस राज्य के इतिहास का पता चलता है? तो वह है जम्मू कश्मीर के। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुगल शहजादियों में से किसने प्रसिद्ध पुस्तक हुमायूं नामा लिखा? फ्रेंड्स, इसका करेक्ट आंसर होगा गुलबदन बेगम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी कृति कालिदास की है? तो करेक्ट आंसर होगा इसका मालविकाग्नि मित्रम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रघुवंश महाकाव्य के रचनाकार हैं कौन है? करेक्ट आंसर होगा कालिदास। नेक्स्ट क्वेश्चन, अर्थशास्त्र पुस्तक के लेखक कौन है? करेक्ट आंसर होगा चाणक्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हर्षचरित के लेखक कौन है? तो फ्रेंड्स, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बाणभट्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन, अष्टाध्यायी निम्नलिखित में से किसकी रचना है? करेक्ट आंसर होगा पतंजलि। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक कालिदास द्वारा नहीं लिखी गई है? तो यह है मृच्छकटिकम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चरक संहिता निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? करेक्ट आंसर है चिकित्सा से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीजक किसके वचनों का संग्रह है? करेक्ट आंसर होगा कबीरदास जी के। नेक्स्ट क्वेश्चन, पद्मावती कथा के लेखक कौन है? करेक्ट आंसर होगा जायसी, मलिक मोहम्मद जायसी। नेक्स्ट क्वेश्चन, काव्यादर्श नामक ग्रंथ की रचना किसके द्वारा की गई? करेक्ट आंसर हो जाएगा option D Dandi. Next question है, नागानंद, प्रियदर्शिका एवं रत्नावली निम्नलिखित में से किसकी रचनाएं हैं? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका हर्षवर्धन की हैं तीनों। नेक्स्ट क्वेश्चन, हुमायूं नामा का लेखक कौन था? तो फ्रेंड्स, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा गुलबदन बेगम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिताक्षरा किसकी रचना है? करेक्ट आंसर है विज्ञानेश्वर की। नेक्स्ट क्वेश्चन, मिताक्षरा का संबंध है किससे? तो वह है हिंदू विधि से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लीलावती पुस्तक संबंधित है? तो यह है गणित से संबंधित है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, संस्कृत ग्रंथ अष्टाध्यायी का संबंध किससे है? तो फ्रेंड्स इसका करेक्ट आंसर होगा व्याकरण से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाभारत महाकाव्य का मौलिक नाम क्या है? करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका जय संहिता। नेक्स्ट क्वेश्चन, बुद्धचरित निम्नलिखित में से किसकी कृति है? करेक्ट आंसर होगा इसका अश्वघोष की। नेक्स्ट क्वेश्चन, महाभाष्य किसकी कृति है? करेक्ट आंसर है पतंजलि की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीति शतक के लेखक कौन है? करेक्ट आंसर हो जाएगा भर्तृहरि। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वराहमिहिर ने निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक लिखी है? करेक्ट आंसर हो जाएगा बृहत संहिता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किरातार्जुनीयम किसकी कृति है? करेक्ट आंसर है इसका भारवी की। नेक्स्ट क्वेश्चन, मृच्छकटिकम किसकी रचना है? करेक्ट आंसर है शूद्रक की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुद्रा राक्षस किसकी रचना है? करेक्ट आंसर होगा विज्ञा विशाखा दत्त की। नेक्स्ट क्वेश्चन, दस कुमार चरित अथवा दस राजकुमारों की कथाएं किसने रची है? करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका दांडी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंच सिद्धांतिका के लेखक कौन है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दांडी, क्षमा कीजिए वराहमिहिर, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। पंच सिद्धांतिका लिखा है वराहमिहिर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मतविलास प्रहसनम किसकी रचना है? तो फ्रेंड्स इसका करेक्ट आंसर होगा महेंद्र वर्मन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वप्न वासवदत्तम के लेखक कौन है? करेक्ट आंसर हो जाएगा भास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वीराज रासो के लेखक कौन है? करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका चंद्रवरदाई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कपाल कुंडला के लेखक कौन है? करेक्ट आंसर है बंकिम चंद्र चटर्जी। नेक्स्ट क्वेश्चन, गणदेवता किसकी रचना है? करेक्ट आंसर है ताराशंकर बंदोपाध्याय। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रसिद्ध उपन्यास चरित्रहीन के उपन्यासकार कौन है? तो करेक्ट आंसर होगा शरद चंद्र चट्टोपाध्याय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुलबदन बेगम द्वारा रचित पुस्तक कौन सी है? करेक्ट आंसर है इसका Humayun Nama. Next question, Periplus of Erythraean Sea का लेखक कौन है? करेक्ट आंसर है इसका शूद्रक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कबीरदास के उपदेशों का सबसे महत्वपूर्ण संकलन कौन सा है? तो यह है बीजक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वाल्मीकि द्वारा रामायण ग्रंथ की रचना किस भाषा में हुई? तो वह हुई है संस्कृत में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी कृति कालिदास की नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा सारिपुत्र पराक्रम।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी कृति कालिदास की नहीं है? तो यह है कादम्बरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस पुस्तक के लेखक पाणिनि हैं? करेक्ट आंसर है अष्टाध्यायी। नेक्स्ट क्वेश्चन, बाबरनामा मूल रूप से किस भाषा में लिखा गया है? तो वह लिखा गया है तुर्की में। नेक्स्ट क्वेश्चन, पुस्तक कथा सरित सागर के लेखक कौन है? करेक्ट आंसर हो जाएगा सोमदेव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध ग्रंथ लीलावती प्राचीन भारत के किस विषय से संबंधित है? तो यह किस विषय से संबंधित है? तो यह है गणित से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विक्रमांक देवचरित के लेखक कौन थे? तो यह है बिल्हण। नेक्स्ट क्वेश्चन, कामसूत्र के लेखक हैं? तो यह है वात्सायन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोरा किसकी रचना है? तो फ्रेंड्स यह है रविंद्रनाथ टैगोर जी की। नेक्स्ट क्वेश्चन, अर्थशास्त्र किस विषय पर लिखी गई है? तो यह लिखी गई है राजनीति पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कबीर के दोहे के संग्रह का नाम क्या है? तो वह है बीजक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जायसी ने निम्नलिखित में से किसकी रचना की है? तो वह की है पद्मावत की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कालिदास कृत मालविकाग्निमित्रम क्या है एक? तो यह है एक नाटक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंचतंत्र के रचनाकार कौन है? करेक्ट आंसर है विष्णु शर्मा। नेक्स्ट क्वेश्चन, श्रीमद् भगवद गीता की रचना किसने की? करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका वेद व्यास ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रज्मनामा किस ग्रंथ का फारसी अनुवाद है? तो इसका करेक्ट आंसर है महाभारत का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिलिंद पन्हो है क्या है यह एक? तो फ्रेंड्स यह है एक पाली ग्रंथ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कालिदास रचित अभिज्ञान शाकुंतलम का अंग्रेजी अनुवाद सर्वप्रथम किसने किया था? तो वह किया था विलियम जोन्स ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसकी तुलना मैकियावेली के प्रिंस से की जा सकती है? करेक्ट आंसर है कौटिल्य का अर्थशास्त्र। ऑप्शन बी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस मुगल शासक ने अपनी आत्मकथा लिखी है? तो वह लिखी है बाबर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उपनिषदों का फारसी भाषा में अनुवाद किसके प्रयास से हुआ है? तो वह हुआ है दारा शिकोह के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दारा शिकोह ने किस शीर्षक के अंतर्गत उपनिषदों का फारसी भाषा में अनुवाद किया था? तो फ्रेंड्स इसका हो जाएगा सिर ए अकबर का।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाभारत का फारसी अनुवाद में शीर्षक है। तो फ्रेंड्स इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अयार दानिश। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेघदूत के लेखक कौन थे? तो मेघदूत किसने लिखा था? तो फ्रेंड्स यह लिखा था कालिदास ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पतंजलि किसके संग्रहकर्ता के रूप में प्रसिद्ध हैं? तो यह है योग सूत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कवि महाकवि कालिदास द्वारा रचित ग्रंथ है, कौन सी ग्रंथ है? तो फ्रेंड्स यह है कुमार संभवम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदू विधि को सर्वप्रथम संहिताबद्ध किसने किया था? तो यह किया था मनु ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी कृति कालिदास की है? तो फ्रेंड्स यह है मालविकाग्निमित्रम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुमार संभवम महाकाव्य किस कवि ने लिखा है? करेक्ट आंसर है इसका कालिदास ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समुद्रगुप्त के प्रयाग प्रशस्ति का लेखक कौन है? तो करेक्ट आंसर होगा इसका हरिषेण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिलिंद पन्हो राजा मिलिंद और किस बौद्ध भिक्षु के मध्य संवाद के रूप में है? तो फ्रेंड्स यह हो जाएगा नागसेन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौटिल्य के अर्थशास्त्र में किस पहलू पर प्रकाश डाला गया है? तो फ्रेंड्स यह हो जाएगा राजनीतिक पहलू पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चरक संहिता की विषय वस्तु है, तो यह है औषधि। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऋतुसंहार किसकी कृति है? तो यह है कालिदास की। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजतरंगिणी मूल रूप से किस भाषा में रचित है? तो फ्रेंड्स यह हो जाएगा, इसका हो जाएगा संस्कृत में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मालती माधव किसकी कृति है? तो मालती माधव कृति है भवभूति की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जातक कथाएं किसके जीवन पर आधारित हैं? तो फ्रेंड्स इसका हो जाएगा बोधिसत्व। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईने अकबरी के लेखक कौन है? तो यह लिखा था अबुल फजल ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध पुस्तक जंगल बुक किसने लिखी है? तो जंगल बुक लिखी है रुडयार्ड किपलिंग ने। Next question, wealth of nation के लेखक कौन है? इसका करेक्ट आंसर होगा एडम स्मिथ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एरिया ऑफ डार्कनेस के लेखक कौन है? करेक्ट आंसर होगा V S Naipaul. Next question है, the God of small things किसका लिखा हुआ उपन्यास है? तो यह लिखा है अरुंधति रॉय ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ए ट्रेन टू पाकिस्तान पुस्तक निम्नलिखित में से किसने लिखी है? करेक्ट आंसर है सुखवंत सिंह ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, turning point a journey through challenges पुस्तक के लेखक कौन है? तो फ्रेंड्स ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा APJ Abdul Kalam. Next question है, an autobiography of an unknown Indian नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखा गया है? तो यह लिखा है फ्रेंड्स, यह लिखा है नीरज सिंह चौधरी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनटोल्ड स्टोरी के लेखक कौन है? तो यह लिखा है बी एम कौल ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जॉर्ज बर्नार्ड शॉ ने कौन सा नाटक लिखा है? तो यह लिखा है arm and the man. Next question है, गांधी एंड स्टालिन पुस्तक किसकी कृति है, किसने लिखा है यह? तो यह लिखा है लुइस फिशर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द एक्सीडेंटल प्राइम मिनिस्टर नामक पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो फ्रेंड्स, ये इसके लेखक हैं संजय बारू। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्रीडम इन एक्साइल के लेखक कौन है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दलाई लामा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदू व्यू ऑफ लाइफ नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो फ्रेंड्स, इसका होगा doctor S Radhakrishnan. Next question है, हार्ट ऑफ इंडिया पुस्तक किसने लिखी है? तो फ्रेंड्स, यह लिखी है मार्क तुली ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुखवंत सिंह द्वारा लिखी गई आत्मकथा क्या है? तो वह है truth and little malice. Next question है, मालगुड़ी डेज के रचनाकार कौन है? तो इसके रचनाकार हैं आर के नारायण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इग्नाइटेड माइंड्स किसने लिखा है? तो फ्रेंड्स, यह लिखा है एपीजे अब्दुल कलाम ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुलामगिरी का लेखक कौन था? तो गुलामगिरी का लेखक है ज्योतिबा फुले। फ्रेंड्स, आज के क्वेश्चन यही समाप्त होते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं इसके आगे के क्वेश्चन लेके नेक्स्ट वीडियो पे। तब तक के लिए धन्यवाद।